हेलो वेलकम बैक टू प्रिया लक्षमी बाला जी सेलर हाप रोस्टेट का न्यू स्टॉक जो एकदम फ्रेश अर्दी कॉलिटी है जो सबको बहुत अच्छा लगता है यह आपर निकाला है एक स्टॉक हाप रोस्टेट का यह आप देख सकते कुछ बात आपसे शेयर करनी थी फ्रेंड्स जेको हम मिट्टी बेचते कोई चोरी थोड़ी करते कोई बिजनस ही कर रहे ना ऐसे थोड़ी है अब यह तो हर एक के हाथ में है कि वो कितना खाए यह नैचरल मिलने वाली चीज है जो हमारी यहापे मिलती है तो हम उसको सेल करके कुछ पैसे कमा रहे है तो किस नहीं पड़ी है तुम तुमारा बिजनस संबालो तुम्हें क्या काम करना है तुम क्या काम करते हम दखल अंदाजी नहीं करते तो तुम भी हमारे काम में कोई दखल अंदाजी ना करो यह मिट्टी का बिजनस है तो बेच रहे है तो तुम्हें क्या दिक्कत है यह समझ में नहीं आता हमको, ऐसे थोड़ी कि कोई चोरी कर रहे हैं, और ये सब, अभी वो तो खाने वाले की उपर डिपेंड है, वो कितना खाना चाहिए, उसको कम खाना है, ज्यादा खाना है, तुम जैसे काजु बदाम भी ज्यादा खाते तो भी प्रॉपर डाइजेस्ट नहीं होता होगी ना, तो कोई भी चीज जादा खाते तकलिप तो होगी ना, तो समझने की बात है, ये बे अकल के जैसे आ जाते हैं, और फिर कुछ भी उल्टी सीदी, वो हमारा काम खराब करने की कोशिश कर रहे हैं, तो हम थोड़ी चुप बैठेंगे, बराबरे, तो जो भी ऐसे काम करते हैं, उनको मेरा कहना है, कि तुम तुमारे बिजनस पर फोकस करो, तुम तुमारे काम पर फोकस करो, दुसरे के काम में टांग अड़ा कर, तुमें कुछ मिलने वाला नहीं, ना हम तुमारे घर आते हैं, तुमसे पैसे मांगने के लिए, और ना तुमारे इतनी ही जिद है तो फिर हमारे पास भी बहुत सारे पैतरे हैं जिससे हम तुमारा भी बैंड बजा सकते हैं तो फालतो की बकवास करने की जरूरत नहीं है तुमारे काम पर फोकस करो मिट्टी का बिजनस है तो मिट्टी बेच रहे हैं नैचरल सालों से बेचते लोग तो उसमें हमने बिजनेस चल रहा है तो और ये एकदम small scale business है कुछ ऐसा higher scale business है नहीं तो फालतू के बकवास करने के लिए उनको इतना समय कैसा होता है ये समझ में नहीं आता है तो ऐसे फालतू लोगों के लिए ये वीडियो है कि तुम तुम्हारी काम पर focus दो हम कोई किसी की घर में जाकर च हम उनको कुछ बताएंगे भी नहीं